दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे भारत के वित्त आयोग के बारे में। संविधान के अनुच्छेद 280 में केंद्रीय वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। वित्त आयोग का गठन भारत का राष्ट्रपति पाँच वर्ष के लिए करता है एवं आवश्यकता अनुसार पाँच साल से पहले भी कर सकता है। वित्त आयोग एक संवैधानिक सलाहकारी निकाय है, इसको मानने के लिए सरकार बाध्य नहीं होती है। वित्त आयोग में राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यक्ष एवं चार अन्य सदस्य नियुक्त किए जाते हैं। वित्त आयोग का अध्यक्ष वही व्यक्ति होगा जिसे सार्वजनिक मामलों में पर्याप्त अनुभव होगा। सदस्यों के लिए कहा गया है कि ऐसे व्यक्ति को सदस्य बनाया जाएगा जो उच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने की योग्यता रखता हो या वित्तीय मामले का अच्छा विशेषज्ञ हो। वित्तीय आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की योग्यता क्या होगी, इसको निर्धारित करने का अधिकार संसद को प्राप्त है। वित्त आयोग का मुख्य कार्य केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच करों का वितरण की हिस्सेदारी तय करना है। वित्त आयोग केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच कर वितरण का लेखा जोखा भी रखता है, जो प्रतिवर्ष राष्ट्रपति को सौंपता है और राष्ट्रपति दोनों सदनों के सामने प्रस्तुत करता है। केंद्र और राज्यों के मध्य वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु मुख्य एजेंसी वित्त आयोग है। प्रथम वित्त आयोग का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? के सी नियोगी। वित्त आयोग वर्तमान में कौन सा वित्त आयोग कार्यरत है? पंद्रहवा। पंद्रह वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? एन के सिंह। चौदह वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? वाई why we Reddy. बाईस नवंबर दो हज़ार सत्रह को पंद्रह वित्त आयोग के गठन की मंजूरी मिलने के बाद एन के सिंह को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। आर्थिक मामलों के पूर्व सचिव शक्तिकांत दास, पूर्व मुख्य आर्थिक सलाहकार अशोक लाहिड़ी, नीति आयोग के सदस्य रमेश चंद्र तथा जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर अनूप सिंह पंद्रहवें आयोग के सदस्य बनाए गए हैं। पंद्रह वित्त आयोग की सिफारिश एक अप्रैल 2020 से शुरू होकर अगले पाँच वर्ष अर्थात 2020-25 तक की अवधि के लिए होगी। राज्य वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस वन एक के तहत किया जाता है। धन्यवाद।